हेलो ऑल डियर my बच्चास, आज हम कर रहे हैं आपके पूछे हुए जो क्वेश्चंस हैं उनका सोल्यूशन। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पता नहीं आपका कौन सा नंबर का क्वेश्चन है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि नवोदय एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और कई सारे बुक से, कई स्टेट से इसमें क्वेश्चन आए हुए हैं। सबका सोल्यूशन मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप नवोदय एग्जाम की अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक जरूर परचेज करें, क्योंकि मैंने भी ऑर्डर किया है। मैंने इसमें देखा, एक बच्चा सॉल्व कर रहा था तो मैंने देखा इसमें काफी अच्छे क्वेश्चंस हैं और प्रैक्टिस सेट्स भी काफी अच्छे तरीके से बैलेंस प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होंगे। ठीक है, तो चलो फिर जल्दी से ऑर्डर कर दो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलो लेट्स प्रारंभ। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि पहली चीज तो ये बता देना चाहता हूं, जिन स्टूडेंट ने जिस भी लैंग्वेज में क्वेश्चन मुझे भेजा है, मैंने सेम एज इसमें ऐड कर दिया है। मैंने इसका हिंदी और इंग्लिश इस तरह कुछ नहीं किया, लेकिन मैं जिनको समझ में नहीं आएगा उनके लिए मैं बता दूंगा कि किस तरह से, मतलब क्या इसका इंग्लिश मीनिंग होगी और अगर इंग्लिश में क्वेश्चन है तो उसकी हिंदी मीनिंग क्या होगी। तो चलो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है शिखा कसौधन का, और ये देखते हैं कि ए की आय का 5% बी की आय के 15% के बराबर है तथा बी की आय का 10% सी की आय के 20% के बराबर है। यदि सी की आय 2000 रुपए है तो ए, बी तथा सी की आय का योग कितना है। अब देखो क्या कह रहा है कि क्वेश्चन ये है कि if 5% of A's income is equals to 15% of B's income and 10% of B's income is equals to 20% of C's income, if income of C is rupees 2000, then what is the sum of income of A, B and C? तो ये क्वेश्चन है कि उसमें ऑप्शन दिया गया 12,000, 18,000, 24,000 एंड डी 21,000। अब इस क्वेश्चन को अगर हमें सॉल्व करना हो तो हम देखो किस तरह से हम सॉल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन हो जाएगा, पहले इसने क्या कहा कि ए की इनकम का 5% है ना, तो ये क्या लिख देंगे हम, क्या हो जाएगा 5% ऑफ ए, ये इनकम वगैरह ना लिखना ना, टाइम वेस्ट बिल्कुल ना करना, is equals to equal लगा दिया 15% ऑफ इनकम बी, तो लिख देंगे 15% ऑफ बी। बस हम यहां से इनका रेशियो निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए और ये बी इधर लेके आओ तो डिवाइड हो जाएगा, और ये है 15% अपॉन ये इधर आएगा तो ये डिवाइड हो जाएगा 5%। समझ में आया? तो हम रेशियो निकाल लेते हैं। तो यहां से परसेंट से परसेंट कैंसिल कर दो, 5 5 जा 5, 5 3 जा 15, यानी इनका रेशियो हो गया 3:1 का, यानी रेशियो क्या हो गया A is to B का 3:1। ठीक, अब आते हैं इसके सेकेंड पोर्शन पे। ये कह रहा है 10% ऑफ बी, तो लिख देते हैं कि 10% of B is equal to किसके है, 20% ऑफ सी के, तो ये भी लिख लो भाई 20% ऑफ सी। अब इसको हम उसी तरह सॉल्व करेंगे तो हम बी अपॉन सी का रेशियो निकाल लेते हैं, सी इधर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा और ये 20% अपॉन ये इधर आएगा तो ये हो जाएगा 10%, ठीक है ना। परसेंट से परसेंट कैंसिल कर लो, अब परसेंट से परसेंट कैंसिल हो जाएगा, 10 1 जा 10, 10 2 जा 20, यानी हो जाएगा 2/1, यानी इनका रेशियो क्या हो गया, B is to सी का रेशियो क्या हो गया, 2:1 हो गया, ठीक है। अब क्या करोगे कि तीनों का रेशियो निकाल लो। मैंने जब रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि अगर A is to B जितना दिया है, B is to सी दिया गया, तो A is to B is to C कितना होगा। तो अगर नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है ना, तो वहां से जाके पहले पूरी वीडियो देख लेना, सारी चीजें अच्छे समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर हमें निकालना है A is to B दिया गया है कितना 3:1, और फिर दिया गया B is to सी कितना दिया गया है 2:1, तो बी के नीचे बी लिखना, ठीक है ना। देखो यहाँ पे जैसा मैंने लिखा उसी तरह से यहाँ पे लिखना। अब इनका A is to B is to C हो जाएगा, A is to B is to C कैसे निकालेंगे, ये हो जाएगा 3 2 जा 6, फिर 1 का 2 से 1 2 जा 2, फिर ये हो गया 1 1 जा 1 हो गया, इनका रेशियो आ गया। अब सारी चीजें इजी हो गई। अब क्या हो गया कि हमको तीन चीजें दी गई थी, क्या क्या दिया है कि तीन चीजें ए बी और ये सी, तो इसका ए का 6 हो गया, बी का 2 हो गया और सी का 1 हो गया। देखो ए बी सी तो 6 2 1 हो गया, ठीक है। यहां पर हमें क्वेश्चन में कहा गया कि जो सी की इनकम है वो 2000 है, सी की इनकम कितनी है 2000, तो यानी देखो अगर ये सी जो है ये 2000 है, यानी 1 इक्वल्स टू 2000, तो 2 इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 4000। भाई मल्टीप्लाई कर देंगे तो 1 का 2000 से मल्टीप्लाई किया तो 2000, क्योंकि सी की इनकम 2000 थी ना, तो ये 2000, इसको 2000 से मल्टीप्लाई करोगे 4000, इसको 2000 से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 12,000, यानी सबकी इनकम आ गई, ए की इनकम 12,000, बी की इनकम 4000, सी की इनकम 2000, ठीक है। अब क्वेश्चन मुझसे क्या पूछ रहा था कि तीनों का सम क्या होगा, यही तो क्वेश्चन था कि वह तीनों का योग यानी तीनों का सम क्या होगा। तो भाई सम निकाल दो, क्या करोगे तीनों को सम कर दोगे, A plus B plus C तीनों को ऐड कर दो, तो 12,000 प्लस 4,000 16,000 एंड प्लस 2,000 तो हो गया 18,000, आ गया आंसर, ठीक है। तो यानी फर्स्ट क्वेश्चन हो गया 18,000। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन में है क्या, तो option B is the correct answer, ठीक है ना। चलो वीडियो समझ में आ गई हो तो सिखा तुरंत वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दो, ठीक है। चलो फिर आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमें भेजा है गुंजन महाराष्ट्र से। तो क्वेश्चन देखो क्या है, क्या है, a hawker bought chikoos at 32 per dozen and sold them at ₹40 per dozen, find his profit percent. अब समझ लो भाई क्या है कि कोई फेरी वाला है, वो 32 रुपए प्रति दर्जन के हिसाब से चीकू खरीदता है और फिर उन्हें 40 रुपए प्रति दर्जन के हिसाब से बेच देता है, तो उसका प्रॉफिट परसेंट बताओ। तो percentage मैंने पढ़ाया है, भले उसमें एक क्वेश्चन कैलकुलेशन का गलत है, लेकिन बाकी मैंने सारी चीजें सही पढ़ाई हैं। तो अगर वो भी नहीं देखा है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, तो वहां से जाकर वो वाली percentage वाली वीडियो भी देख लो। तो यहाँ पर देखो क्या दिया गया है कि 32 का खरीदता है, यानी सीपी जो दिया गया है ये 32 रुपीज है, और बेचता कितने का है, 40 का, तो एसपी जो दिया गया है वो 40 है। ये समझ में आ गया। पर देखो इसमें ऑप्शन क्या दिया है, A 80%, B 4%, C 20%, D 25%। अब देखो इसी में से आंसर आता है कि नहीं। तो ये बताओ भाई कि 32 का खरीदा, 40 का बेचा, तो इसमें प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है? तो जाहिर सी बात है भाई प्रॉफिट हो रहा है, कि कम का खरीदा है ज्यादा का बेच रहा है तो प्रॉफिट हो रहा है। तो यहाँ हम प्रॉफिट निकाल लेंगे। प्रॉफिट के बारे में क्या बताया था, प्रॉफिट is equal to क्या होता है, एसपी माइनस सीपी, और एसपी कितना है 40, सीपी कितना है 32, यानी टोटल कितना डिफरेंस है 8 रुपए इसका, यानी 8 रुपए इसका प्रॉफिट है। हम इससे क्वेश्चन में क्या कर रहा था, प्रॉफिट परसेंट बताओ, तो बता देते हैं भैया कि profit percent is equal to formula क्या बताया था, याद हो गया होगा, क्या बताया था, profit upon CP into 100, यानी चाहे प्रॉफिट हो या लॉस हो वो हमेशा सीपी पे काउंट होता है। इन सब के बारे में मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है, ठीक है, तो वो वीडियो जरूर देख लेना, नहीं तो आपको इस आई वाले पे भी सारी चीज सारे Playlist मिल जाएंगे। आई वाले बटन पे, यहाँ आई वाला बटन है ना, तो यहाँ पर देख लेना, ये सारे यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो प्रॉफिट हो गया 8 और सीपी कितना था इसका 32, तो लिख लो और इंटू 100 कर लो, तो हो जाएगा 8 1 जा 8, 8 4 जा 32, तो 4 1 जा 4, 4 25 जा 100, यानी 25%। इसका मतलब 25% इसका प्रॉफिट होगा। ये हो जाएगा हमारा आंसर। ऑप्शन में है क्या 25? Yes, D option is the correct answer, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जिन्होंने हमें भेजा उन्होंने ना तो अपना नाम बताया ना तो स्टेट, तो देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन सीधा क्या है। In this following figure then the value of 2x। इस क्वेश्चन में हमें 2x की वैल्यू बतानी है, यानी ना तो हमें x दिया गया है और 2x की वैल्यू बतानी है। ऑप्शन दिया है A 300 degree, B 200 degree, C 100 degree या D 50 degree. तो इस तरह के क्वेश्चन अगर हमें y निकालना होता, मतलब निकालना नहीं है मैं केवल बता रहा हूँ, अगर हमें y निकालना होता तो ये चीज जान लो कि triangle के इंटरनल एंगल्स का सम 180 होता है, ठीक है, ये तो पता है। और ये क्या है, ये लीनियर पेयर है, ये क्या है, लीनियर पेयर है, यानी इसका और इसका सम कितना होगा 180। तो इसका मतलब हम पहले अगर हम x निकाल लेते हैं तो क्या हो जाएगा 30 प्लस x is equal to कितना हो जाएगा 180, ठीक है। तो x equal to कितना हो जाएगा 180 माइनस 30, तो x equal to कितना हो गया 150। और हमें क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था, 2x क्या होगा, तो हमें 2x यानी इधर 2 से मल्टीप्लाई करो, इधर भी 2 से मल्टीप्लाई करो, तो 2 into x is equal to 2 into 150, ठीक है। तो 2x का हो जाएगा 2x और 150 का 2 से मल्टीप्लाई हो गया 300 डिग्री। लो आ गया आंसर। तो इसका आंसर क्या होगा, 300, ठीक है ना। चलो फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन ये भेजा है आयुष पाल ने बांदा उत्तर प्रदेश से, ठीक है। तो आयुष देखो अपना क्वेश्चन, बाकी सारे लोग भी देखेंगे कि कोई धनराशि x, y तथा z में 2:5:7 के अनुपात में बांटी गई है। यदि x और z के भागों में रुपए 1500 का अंतर हो तो y का भाग क्या है। अब इसमें ऑप्शन दिया गया है A rupees 1300, B 1700, C 1500 या D 1900। अब देखो क्या क्या दिया गया। सबसे पहले देखो क्या क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि तीन लोग हैं x, y and z, और उनमें कोई अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट करना है और डिस्ट्रीब्यूशन का रेशियो 2:5:7 है, ठीक है। और जो z और x यानी x और z का जो भी उनका हिस्सा है, जो भी उनके पास अमाउंट है, उसका जो डिफरेंस है वो रुपीज 1500 है, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि y का कितना हिस्सा है, what is the part of y। तो इंग्लिश मीडियम वाले भी समझ गए होंगे। तो देख लो क्या क्या दिया है, x, y और z, ये तीन लोग हैं और तीनों में रेशियो है 2:5:7, ठीक है। फिर ये कह रहा है कि x और z यानी इसका और इसका, अगर मान लो इनके सबका जो अमाउंट है वो ये इसका 2x हो, इसका 5x हो और इसका 7x हो, अगर मान लो सबका अमाउंट ये हो, तो z minus x ये कह रहा है कि ये 1500 है, 1500 है, तो z कितना है 7x है, x कितना है 2x है, तो ये कितना हो गया 1500। तो 7x minus 2x कितना हो गया 5x, यानी is equal to 1500, ठीक है ना। तो x equal to कितना हो जाएगा 1500 अपॉन 5, तो 5 1 5, 5 3 जा 15, ये हो गया 0, तो x equal to 300 यानी 300 रुपए। तो x का कितना आ गया, x की वैल्यू कितनी आ गई 300। हमसे पूछा कितना था y का, तो y का कितना है 5x। देखो भाई y का कितना है 5x, तो लिख लो y का कितना है 5x, तो हम x यहाँ कितना रख देंगे 300, तो यहाँ 300 रख दो, तो 5 3 जा 1500, यानी 1500 रुपए y का हिस्सा हो जाएगा। तो ऑप्शन देख लो भाई कौन सा है, ऑप्शन सी is correct, ठीक है। समझ में आ गया। तो आयुष अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दो और एक बार शेयर जरूर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी नवोदय एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर नहीं समझ में आता है तो दोबारा से जरूर देख लेना, ठीक है ना। चलो फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये भेजा है अंशिका शर्मा ने, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस तरह के क्वेश्चन नवोदय में पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी क्वेश्चन क्वेश्चन होते हैं तो सॉल्व करके देख लेते हैं। क्या दिया गया है कि 3 की पावर -2 इंटू 5 की पावर 3 इंटू 7 की पावर 4 अपॉन 3 की पावर 5 इंटू 5 की पावर -3 इंटू 7 की पावर 3 की वैल्यू क्या होगी। अब यहां पर अगर हमें क्वेश्चन लगाना तो एक चीज ये देखो कि अगर पावर मतलब बेस सेम हो, अगर बेस सेम हो तो उनके जो पावर्स होते हैं ना वो क्या होते हैं, नीचे ऊपर जाने में अगर प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस, यानी अगर ये -2 हम नीचे लेके आएंगे तो ये +2 हो जाएगा, यानी इसमें ऐड हो जाएगा। अगर ये -3 हम ऊपर लेके जाएंगे तो ये +3 हो जाएगा, अगर हम 3 को ऊपर लेके जाएंगे तो -3 हो जाएगा। देखो कैसे हम ऐसे करेंगे ना तो ये हो जाएगा, हम इसको लिख लेंगे कि 3 को डिनोमिनेटर मतलब ये पॉजिटिव बड़ा पॉजिटिव है तो इसको ऐसे ही रहने दो फिर, और इसको नीचे ले आओ तो ये हो जाएगा +2, ठीक है ना। ऊपर क्या क्या बचेंगे, 5 की पावर 3, ये -3 ऊपर जाएगा तो ये इसमें प्लस हो जाएगा, इंटू 7 की पावर 4 है, ये 3 ऊपर जाएगा तो ये 3 पावर माइनस हो जाएगी। समझ में आ गई बात। अब यहीं से सॉल्व कर लो तो हो जाएगा 5 की पावर 6 इंटू 7 की पावर 4 माइनस 3 कितना होता है 1, तो वो लिखने की जरूरत नहीं है। और ये हो जाएगा 3 की पावर 5 एंड 2 कितना हो गया 7। अब इसको सॉल्व करोगे, 5 की पावर 6 का मतलब क्या हो जाएगा कि 5 को 6 टाइम मल्टीप्लाई, 5 इंटू 5 इंटू 5 ऐसे करके 6 टाइम करना है। तो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं 5 की पावर 6 को तो इसमें हमारा आ जाता है 5 5 25, 25 5 125 एंड 125 125 इंटू 125 ये हो जाएगा 15,625 इंटू 7 अपॉन 3 की पावर 7 करोगे तो ये हो जाएगा 2187, ठीक है ना। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा 1,09,375 अपॉन 2187, तो ये हो गया आंसर, ठीक है ना। तो देखो एक चीज और भी, क्वेश्चन अगर भेजना है ना तो क्वेश्चन अपने जो भी तैयारी के लिए जो भी बुक लियो उससे भेजा करो, वो भी ऑप्शन सहित, और अपना नाम और स्टेट जरूर डाल दिया करो, ठीक है। कैसे भेजोगे, वो जो लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में ना व्हाट्सएप ग्रुप का, वहां से व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लो और साथ में टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। क्योंकि जो भी मैं नोट्स वगैरह भेजूंगा वो टेलीग्राम पे ही भेजूंगा, व्हाट्सएप पे नहीं। व्हाट्सएप पे केवल आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं और वहां पर मैं अपने वीडियोस की लिंक डाल सकता हूँ, ठीक है। तो और ग्रुप क्लोज है, जो भी आपको भेजना होगा वो मुझे भेजिएगा। चलो फिर ये सब मतलब सारे रूल समझ के ही ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा और जो भी क्वेश्चन होता है मुझे भेजिए, लेकिन फिर से बता दे रहा हूँ केवल नवोदय एंट्रेंस के लिए, ठीक है, एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं भेजना है। चलो आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो, ये भेजा है प्रतीक त्रिवेदी ने उत्तर प्रदेश से। अब देखो इनका क्वेश्चन क्या है, इनका क्वेश्चन है कि the ratio of the number of boys and girls in a school is 3:2।
If 20% of the boys and 30% of the girls are scholarship holders, the percentage of the students who are not scholarship holder is. Hindi में समझ लो क्या है, ये कह रहा है कि कोई स्कूल है, वहां पर लड़के और लड़कियों का जो रेशियो है वो 3:2 का है। अगर उसमें 20% लड़के हैं और 30% लड़कियां हैं जिनको स्कॉलरशिप मिलता है, तो कितने प्रतिशत ऐसे हैं जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिलता है। अब समझ लो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, लेकिन केवल समझने की देर है। देखो समझ लो एक बार, ऑप्शन देख लेते हैं पहले। ए है 50%, बी 72%, सी 75%, डी 76%। अब देखो यहां पर क्या क्या दिया है, एक तरफ दिया गया है लड़के, ठीक है, तो लिख लो जो जो दिया हो वो लिख लिया करो, ठीक है, बॉयज, और इधर लिख लो गर्ल्स। अब देखो इनका रेशियो क्या है, 3 और is to 2, इनका ये रेशियो दिया गया है, ठीक है। ये बात आ गई समझ में। स्कॉलरशिप किनको मिलता है, देखो स्कॉलरशिप होल्डर, ठीक है, स्कॉलरशिप मिलता है लड़कों को मिलता है 20% को, ठीक है, यही तो दिया है 20% of the boys and 30% of the girls, और 30% मिलता है लड़कियों को। लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या है कि जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिलता है, तो स्कॉलरशिप अगर 20% को मिलता है तो कितने को नहीं मिलता है, 80% को नहीं मिलता है। लड़कियों में 30% को मिलता है तो इसका मतलब 70% को नहीं मिलता है। भाई हर चीज अपने का 100% ही तो होती है। ये बात आ गई समझ में कि नहीं, कि अगर 20% को स्कॉलरशिप मिलता है लड़कों को तो 80% को नहीं मिलता, और लड़कियों में 30% को स्कॉलरशिप मिलता है तो लड़कियों में 70% को स्कॉलरशिप नहीं मिलता। अब हमें यहां पर निकालना है नंबर्स में। अगर हम मान लें इन सबको ना, इन सबको हम मान लेते हैं कि इन दोनों को हम 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इससे हमारा कुछ नंबर मिल जाएगा। जैसे अगर हम मान लें कि इसको 100 से मल्टीप्लाई करें तो लड़के हो जाएंगे 300, और लड़कियों को भी अगर हम 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 200। ये चीज याद रखिएगा कि जो भी अगर नंबर निकालना होगा दोनों को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना। 100 से कर दो तो इसको भी 100 से, इसको भी 100 से, 50 से करोगे तो इसको भी 50 से, इसको भी 50 से, ये नहीं कि इसको 50 से कर दो इसको 100 से कर दो, ठीक है ना। तो ये सॉल्व करने का तरीका है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको 100 से कर दिया, इसको यहाँ से हमको मिल जाएंगे टोटल बॉयज, तो टोटल स्टूडेंट्स मिल जाएंगे। तो टोटल कितने हो गए, अगर हमने इसको मतलब इसको 300 कर लिया, इसको 200 कर लिया, तो टोटल कितने हो गए हमारे 500 स्टूडेंट्स, ठीक है ना, 500 स्टूडेंट्स। अब यहां पर देखो, यहां पर हमको जिनको नहीं मिलता है ये वाला देख लेते हैं, तो इनको 300 का 80%, ठीक है, 300 का 80%, 300 का 80% लोगों को स्कॉलरशिप नहीं मिलता है। तो हम लिखा लेंगे 300 इंटू 80 अपॉन 100, सॉल्व कर लो भाई। तो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, तो 8 3 या 24, यानी 240 बॉयज को नहीं मिलता। अगर 300 होते तो, अगर 300 बॉयज होते तो उनमें से 240 को ना मिलता। 200 गर्ल्स हैं तो इनमें किसको नहीं मिलता, इंटू 70 अपॉन 100, ठीक है। अब यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल कर लो तो 7 2 जा 14, यानी 140 लड़कियों को ना मिलता, ठीक है। तो कितने लोगों को ना मिलता टोटल, इनका अगर निकाल लो, इनका भी टोटल निकाल लो, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा, 240 प्लस 140 तो कितना 380, तो यानी 380 लोगों को स्कॉलरशिप नहीं मिलता। कितने में? 500 में। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था, percentage बताओ कि कितने को स्कॉलरशिप नहीं मिलता, तो निकाल दो भाई percentage, क्या दिक्कत है। तो यहां पर निकल जाएगा, percentage देख लो कितना, 380 लोगों को नहीं मिलता है, 380 कितने में से, 500 में से, ठीक है। और इसको 100 से मल्टीप्लाई कर तो ये परसेंट हो जाएगा। परसेंट में चेंज करने के लिए भी मैंने बताया, वीडियो जरूर देख लेना, आई वाले बटन पे क्लिक कर लेना या फिर डिस्क्रिप्शन में लिख दिया वहां से, ठीक है। ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, 5 1 जा 5, 5 7 जा 35, ठीक है, 5 6 जा 30, यानी कितना हो गया 76% टोटल है ऐसे जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिलता। तो ऑप्शन देख लो, ऑप्शन कोई है भाई डी, तो D option is the correct answer. समझ में आ गया? एक बार में अगर नहीं समझ में आता है तो जब सेशन खत्म हो जाएगा उसके बाद दोबारा से बैठना, सारे क्वेश्चन सॉल्व करना, ठीक है। तो वहां पर देखना कि ये चीजें जब सॉल्व करोगे तो समझ में आ जाएगी, और नहीं समझ में आती तो वीडियो को 2-3 बार देखा करो, ठीक है, तो सब चीजें समझ में आ जाएंगी। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये है नितेश जी ने पूछा है दिल्ली से, और ये क्वेश्चन है कि how many natural numbers lies between 52 square and 53 square. देखो बच्चे इस तरह क्वेश्चन ना, पहले ऑप्शन देख लो क्या है, 101, B 104, C 107 and D 110। अच्छा हिंदी वालों को तो बताना ही भूल गया, तो हिंदी वाले भी समझ लें। ये कह रहा है कि 52 के स्क्वायर और 53 के स्क्वायर के बीच में कितने नेचुरल नंबर यानी कितने प्राकृतिक संख्या होंगे। तो सारे के सारे प्राकृतिक संख्याएं होंगे। नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं जानते हो ना, नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं जिनका यूज हम चीजों को काउंट करने के लिए करते हैं, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे ही। तो ये केवल इतना समझो कि इन दोनों के बीच में कितने नंबर्स आएंगे, बस इतना है। तो एक चीज ये जान लो कि अगर दो नंबर्स के बीच में वो पूछेगा कि कितने नंबर आते हैं, तो इनका सीधा सा फॉर्मूला होता है। जैसे मान लो कि कोई नंबर ए, ठीक है, और कोई नंबर है बी, और इनके बीच में कितने नंबर्स आएंगे, तो इनका सीधा सा याद कर लेना कि ये होता है कि b plus a minus 1, ये याद रख लेना, b plus a minus 1, ये याद रख लो, इनके बीच में इतने ही नंबर आएंगे। देखो कैसे करेंगे, हम ये कर लेते हैं, ये हमारा a हो जाएगा, ये हमारा b हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा 53 प्लस 52 और ये हो गया -1, इन दोनों का सम करोगे हो जाएगा 105 माइनस 1, तो 105 माइनस 1 कितना हो जाएगा 104। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 104 is the correct answer. अब ये सोच रहे होगे कि ऐसे कैसे हो गया, ये कौन सा फॉर्मूला है भाई, तो ये फॉर्मूला नहीं है, ये जान तो एक आइडेंटिटी, जब अलजेब्रा पढ़ाऊंगा तो मैं बता दूंगा, एक आइडेंटिटी है a square minus b square की। तो इसमें क्या होता है, ये होता है एक ब्रैकेट में a plus B, दूसरे ब्रैकेट में a minus B. तो अगर दो लगातार नंबर्स होते हैं ना, दो लगातार नंबर, देखो ये दोनों कंटिन्यू है ना, दो लगातार नंबर्स, तो दो लगातार नंबर्स का जो डिफरेंस होगा वो तो 1 हो जाएगा ना, तो इसलिए हम इसको नहीं रखेंगे, केवल इसको हम लेके चलते हैं। तो 52 प्लस 53 कर लिया। अच्छा ये -1 क्यों किया, -1 इसलिए किया क्योंकि हमको लास्ट वाले नंबर तो काउंट ही नहीं करना है, कह रहा है उनके बीच में, तो लास्ट वाला नंबर तो हमको काउंट ही नहीं करना ना, तो लास्ट वाले नंबर को हमको काउंट नहीं करना, इसलिए हमने 1 कर दिया, वेरी सिंपल, समझ में आ गया। तो इस तरह से ये आंसर आ गया 104। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आया है, यह आया है प्रज्ञा का, और प्रज्ञा है झारखंड से। तो देखो भाई क्या है कि तिमाही परीक्षा में एक विद्यार्थी 30% अंक प्राप्त करता है, ठीक है, तथा 12 अंकों से फेल हो जाता है। इसी परीक्षा में दूसरा विद्यार्थी 40% अंक प्राप्त करता है तथा न्यूनतम अंकों से 28 अंक अधिक लेकर पास हो जाता है। तो परीक्षा में अधिकतम अंक कितना है? ऑप्शन है 380, बी 400, सी 300 या डी 550। अब देखो भाई ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में इंग्लिश वाले भी समझ लें कि कोई एग्जाम है, तिमाही उमाही छोड़ दो, ये समझो कि कोई एग्जाम है और उसमें कोई स्टूडेंट है वो 30% मार्क लेके आता है और 12 मार्क्स से फेल हो जाता है, ठीक है, यानी 12 मार्क्स से फेल हो जाता है। वहीं कोई दूसरा बच्चा भी है, तो दूसरा स्टूडेंट है वो 40% मार्क्स लेके आता है लेकिन 48 ज्यादा लेकर आता है, ये ज्यादा समझदार था। तो ये बताना है मैक्सिमम मार्क्स कितने थे। यानी ये चीज जान लो कि कोई भी चीज ना अपने का 100% होती है, तो अधिकतम अंक यानी मैक्सिमम मार्क्स पूछ रहा है तो इसका मतलब हमें 100% बताना है, ठीक है। खैर इसको छोड़ो, अभी देखो अभी हम मेन पॉइंट पे आते हैं। ये पहला वाला जो था ये 30% नंबर लेके आया और 12 नंबर से फेल हो गया, 12 मार्क्स से फेल हो गया। यानी अगर ये 12 और पा जाता प्लस 12 और मिल जाता इसको तो ये पास हो जाता। वहीं दूसरा वाला जो है वो 40% लेके आया लेकिन वो 28 नंबर ज्यादा आया, यानी 28 मार्क्स उसको ज्यादा मिले। तो अगर ये -28 पाता, ठीक है, तब भी ये पास हो जाता। कहने का मतलब है कि पास होने के लिए इतने मार्क्स का होना जरूरी था। ये बात आई समझ में, यानी दोनों इक्वल हो गए ना भाई। देखो ये 30% पाया और ये 12 मार्क्स से फेल हो गया, यानी इसको अगर 12 नंबर यानी 12 मार्क्स और मिले होते तो ये पास हो जाता। यहाँ 40% लेकिन इसको 40% मिले लेकिन इसको 28 मार्क्स ज्यादा मिले थे। अगर 28 मार्क्स को कम मिले होते तब भी तो ये पास हो जाता। बात आई ना समझ में। तो इसका मतलब ये दोनों क्या है, इसके पास मार्क हैं, ठीक है, जिसको पासिंग मार्क बोलते हो, फिर ग्रामर के हिसाब से वो गलत है, ये पास मार्क है, तो ये दोनों इक्वल हो गए। अब हमें यहाँ निकालना क्या है, 100%, ठीक है। तो हम 30 को 40 के पास लेके जाएंगे तो 40% 30% उधर जाएगा तो -30% हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद 28 को इधर लेके आएंगे, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, तो 12 प्लस ये 28 हो जाएगा, समझ में आया। तो 40 माइनस 30 करोगे तो हो जाएगा 10% is equal to 12 plus 28 करोगे तो हो गया 40। अब यहां से इसका 1% निकाल लो पहले, तो 1% निकालोगे कैसे, जब किसी चीज का 1% निकालते हैं तो हम डिवाइड करके निकालते हैं ना, तो 40 अपॉन के इधर आएगा तो 10 हो जाएगा, 10 4 जा 40, यानी 1% is equal to कितना हो गया 4। हमें निकालना क्या 100%, क्योंकि मैक्सिमम मार्क्स पूछ रहा है। तो अगर हमने इधर 100% किया है, समझ लो बात को कि अगर हमने इधर 100% किया है 100 से मल्टीप्लाई, तो हम इधर भी 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हो जाएगा 4 × 100, यानी टोटल मार्क्स कितने हो गए 400, यानी हमारा आंसर कितना हो जाएगा 400। तो 400 is the correct answer, ये हमारा बी ऑप्शन is correct. ठीक है, समझ में आ गया ना। चलो प्रज्ञा, वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड में शेयर करना बिल्कुल ना भूलना, क्योंकि आप लोगों के हिसाब से इस तरह से कोई भी यूट्यूबर या कोई भी एडुट्यूबर जितना है वो नहीं पढ़ा रहा है। ठीक है, तो इसके लिए मेरे लिए इतना कर ही सकते हो कि वीडियो को लाइक शेयर कर दो। और मैंने कहा ना कि लाइव टेस्ट भी शुरू करूंगा, लेकिन तब जिस दिन 10K subscriber हो जाएंगे। तो इतना आप लोग एफर्ट कीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताइए कि नवोदय एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के लिए क्लास चल रही है, और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए कहिए। जिस दिन 10K हो जाएंगे ना, यकीन मानिए उस दिन से आपका लाइव सेशन मैं शुरू कर दूंगा लाइव टेस्ट का, जिसमें मैं आपको लगातार क्वेश्चन लगातार सॉल्यूशन बताऊंगा, चाहे वो 2 घंटे लगे, 3 घंटे लगे, 4 घंटे, चाहे मुझे रात में जगना पड़े, लेकिन आप लोगों के लिए पूरा काम होगा। तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलो ठीक है, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। अभी आप लोगों के लिए भी बता रहा हूँ, जो नए हो वो भी सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं किसका क्वेश्चन आता है। तो क्वेश्चन नंबर 9 तो आ गया, लेकिन ये नहीं बताया इन्होंने कि ये कौन है और कहां से है। फिर भी चलो इनका क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या दिया गया है कि 3 numbers which are co prime, बहुत ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 3 numbers which are co prime to each other are such that the product of the first two is 551 and that of the last two is 1073. The sum of the three numbers is 75, 81, 85 और 89। देखो हिंदी वाले समझ लीजिए, ये कह रहा है कि तीन सहभाज्य संख्याएं हैं। सहभाज्य संख्याएं क्या होती हैं कि को प्राइम नंबर यानी जिनका HCF 1 होता हो, ठीक है, कोई भी ऐसे नंबर 3 हो, 4 हो, 5 हो, कुछ भी, लेकिन उनका HCF 1 हो तो उन्हें को प्राइम नंबर कहते हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि इन सब का जो पहला और दूसरा है ना, उसका जो गुणा है, उसका जो प्रोडक्ट है वो 550 यानी 551 है, और लास्ट के जो दोनों है उनका जो प्रोडक्ट है यानी गुणा है, यानी जो भी होगा उनका 1073 है। तो ये बताना है कि उन तीनों नंबर का सम क्या होगा। क्वेश्चन समझो, मान लेते हैं वो तीनों नंबर ए, बी और सी हैं, ठीक है, और ये को प्राइम है, इसका मतलब इनका HCF यानी मासा 1 होगा। ठीक है, तो यहां पर हमें ये दिया गया कि पहले और दूसरे का जो प्रोडक्ट है ए और बी का वो है 551, और जो लास्ट के दो हैं यानी बी और सी, तो बी और सी का जो प्रोडक्ट है वो है 1073।
ठीक है, ये बात आ गई समझ में। यहां पर एक चीज ये देखो कि जो भी चीज यहां पर देखो इसमें और इसमें ये तो कॉमन है, ठीक है, ये दोनों तो कॉमन है, तो हमें ये क्या करना है, ये कॉमन है तो इसका मतलब क्या है, इनका जो HCF है वो क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए ना। यही तो कहा इसने कि यहाँ पर ये तीनों जो है ए बी सी, इन तीनों का HCF कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, इन दोनों का HCF निकाल लेते हैं पहले, तो हमें बी का पता लग जाएगा, ठीक है ना, ये दोनों कॉमन है तो इन दोनों का HCF निकाल लो। अच्छा HCF कैसे निकलता है, 1073 को 551 से डिवाइड करो, समझना बात को, तो कितनी बार जाएगा, 1 टाइम, तो ये हो जाएगा 551 माइनस करो, 3 माइनस 1 हो गया 2, 7 माइनस 5 हो गया 2, 10 माइनस 5 हो गया 5। अब यहां से इसको 551 ये करो तो ये फिर 1 टाइम होगा, तो ये हो जाएगा 522, तो 11 माइनस 2 हो गया 9, 4 माइनस 2 हो गया 29। फिर इसको करेंगे 522 से, ठीक है, इसको कर डिवाइड तो 29 कितने टाइम जाएगा, 29 18 जा, तो ये हो जाएगा 522, ये कट गया। तो इसका मतलब जो HCF आया, इसका HCF आया, HCF अब लिख देते हैं, चलो HCF of 551 and 1073 is equals to 29। अब ये बात आ गई समझ में। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो b है ये हमारा कितना आ गया, 29 आ गया, ठीक है। अब हम आसानी से यहां से a और b भी निकाल सकते हैं ना, यहीं पर रख लो, क्या दिया है a into b is equals to 551, तो ये निकाल दो भाई, क्या है a into b की जगह क्या रख लोगे, 21 रख लो, क्योंकि b की वैल्यू तो हमारी आ गई ना, b तो ये तो कॉमन था तो यही तो आया, तो ये कितना हो गया a, ये हमारी जो आया ये b आया है, ठीक है, ये b है, b जो होगा ये क्या था इनका HCF, ठीक है। जहां पर देखो हमने क्या कहा था ये को प्राइम नंबर है ना, तो ये 29 क्या है, ये b की वैल्यू, क्योंकि ये को प्राइम है, ये कॉमन है ना, तो इसलिए 29, यानी 29 इसमें भी है, 29 इसमें भी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर a into 29 is equals to 551 ये हो गया। तो यहाँ पर हम a की वैल्यू निकाल देते हैं, a is equals to इधर मल्टीप्लाई इधर डिवाइड हो जाएगा, 551 अपॉन 29, डिवाइड कर लो भाई, 551 को 29 से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, 19 टाइम्स आएगा, तो यानी a की वैल्यू जो हो गई वो 19 हो गई। उसके बाद हम यहाँ b निकाल लेते हैं, b हमारा कितना है 29 into c is equals to 1073, ये हो गया। तो c is equals to कितना 1073 अपॉन 29, ये हो गया। अब इसको डिवाइड करोगे 1000 को तो ये कितना हो जाएगा, ये जाएगा 37 टाइम, ठीक है 37। तो c की वैल्यू देखो सबकी वैल्यू आ गई, a की वैल्यू भी मिल गई तुमको 19, b की वैल्यू भी मिल गई 29, c की वैल्यू भी मिल गई 37। अब ये क्वेश्चन पूछ रहा था कि तीनों का सम क्या होगा, यानी a plus b plus c हमें बताना है, तो जोड़ लो भाई कितना हो जाएगा 20, ए कितना है 19 प्लस बी कितना 29 और सी कितना 37, तीनों को ऐड कर लो। तो ऐड करने पे कितना आ जाएगा, इन तीनों को ऐड करोगे तो हो जाएगा 85। अब देखो 85 कोई ऑप्शन है तो यानी C is the correct answer 85, ठीक है ना। तो यहां पर देखो ये वाला अगर कंफ्यूजन हो रहा है बी, तो ये बी दोनों में कॉमन है, दोनों में कॉमन, और को प्राइम नंबर तो यानी एचसीएफ, तो एचसीएफ निकाल लो दोनों का, तो जो आएगा वो बी की वैल्यू आएगी, 29 इसका भी 29 इसका भी, वेरी सिंपल। यहां से फिर हम ए और बी निकाल लेंगे और तीनों का सब निकाल देंगे, ठीक है ना। तो चलो समझ में आ गया हो तो वीडियो को जरूर शेयर करते रहो, लाइक शेयर जरूर करते रहो, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। ये क्वेश्चन नंबर 10 जो है ये भेजा है आसिफ जी ने राजस्थान से। एक चीज और भी, इतने सारे क्वेश्चन हो जाते हैं ना कि जिस दिन सेशन होता है सैटरडे को केवल एक स्टूडेंट मुझे केवल एक क्वेश्चन भेजेगा, ठीक है, तब मैं इंक्लूड कर पाऊंगा, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन हो जाएंगे फिर सबका सॉल्यूशन नहीं बता पाऊंगा। तो सभी लोग अपने जो भी मोस्ट मतलब डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको लगते हैं ना वही क्वेश्चन, और वो भी अपने एग्जाम से रिलेटेड, यानी कि कहीं से भी ढूंढ लाओ और क्वेश्चन भेज दो, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो ये आसिफ राजस्थान ने भेजा ये क्वेश्चन, और क्वेश्चन क्या है कि रुपए 13,360 की धनराशि 8 से ही 3/4% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार ली गई तथा उसका वापसी भुगतान 2 वर्ष में 2 समान वार्षिक किस्तों के द्वारा किया गया। प्रत्येक किस्त की राशि कितनी थी? ऑप्शन देख लो, 5769, 5769, 7569, 7009 या 7500, ठीक है। देखो 5769, 7569। अब यहां पर देखो, यहां पर जब इस तरह क्वेश्चन आते हैं ना, पहले तो समझ लेते हैं क्या है कि कोई अमाउंट है 13,360 की, जिसका रेट है 8 3/4% एनुअल, और वो भी सीआई, ठीक है, सीआई कंपाउंड होता है। तो इसको जब वापस किया जाता है यानी रिटर्न में 2 सालों में, तो इसको 2 इक्वल installment में, ठीक है, तो installment से रिलेटेड क्वेश्चन है ये, तो 2 इक्वल installment में तो बताना है कि वो installment कितनी थी। अब ये क्वेश्चन देखो क्या क्या दिया गया, ये तो हमारा पी दे दिया गया, तो लिख लेते हैं पहले P is equal to 13,360, और उसके बाद हमें आर दिया गया है, आर कितना दिया गया 8 3/4%, इसको हम नॉर्मल लिखें अगर तो 8 4 जा 32 कितना हो जाएगा, एंड 3 35, 35/4%, यही तो हुआ। अच्छा एक काम करो, अगर हमें परसेंट हटाना हो तो हम क्या करेंगे, 35/4 इंटू 100 कर लेंगे, ये मैंने percentage में पढ़ाया है, तो ये हो जाएगा 5 7 जा 35, 5 2 जा 10, ये हो गया 0, यानी 7/4 24 जा 80, ठीक है, ये समझ में आ गई बात। तो यहां पर हमें क्या करना है, देखो इसका मतलब क्या हो गया, तो अभी चलो आगे बताते हैं कि एक तरफ तो ये हमारा मूलधन है प्रिंसिपल, और दूसरी तरफ ये मान लो कि हमारी ये किस्त है, चाहे इसको हम कहें installment या फिर इसको हम कहें मिश्रधन, ठीक है, किस्त या फिर मिश्रधन या अमाउंट, ये समझ में आ गया। तो यहां पर देखो ये अमाउंट मैंने लिख दिया, इंग्लिश वाले भी समझ लेंगे ना, चाहे उसको installment को चाहे उसको अमाउंट को, दोनों सेम चीजें हैं। तो ये देखो यहां पर समझो ये क्या है कि अगर 80 रुपीज प्रिंसिपल है तो उस पर इंटरेस्ट कितना मिलेगा, 7 रुपीज का। ये समझो बात को। जैसे अगर मान लो कहीं पर भी ये दिया जाना कि 20% अगर दिया गया है 20% पर एनम अगर ये रेट है तो इसका मतलब क्या होता है 20/100 यानी 20 पर 100 रुपए, यानी 100 रुपए अगर उधार लेते हो तो हर साल तुमको 20 रुपए उस पर इंटरेस्ट देना होगा। तो वही सेम चीज यहाँ पर है कि अगर 80 रुपीज अगर प्रिंसिपल है तो उसका जो मतलब इंटरेस्ट होगा वो 7 रुपीज होगा, यानी टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा 80 प्लस 7, ये समझ में आया ना। तो ये कितना हो जाएगा 87। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? यानी अगर प्रिंसिपल 80 रुपीज होता तो उसका जो अमाउंट होता वो कितना होता, 87 हो जाता ना, क्योंकि प्रिंसिपल 80 है तो इस पर इंटरेस्ट 7 दिया जा रहा है, तो ये जो हमारा अमाउंट होता है वो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट ही तो होता है, तो यानी 80 प्लस 7 ये हो जाएगा कितना 87। ठीक है, तो इतना समझ में आ गया ना। उसके बाद ये क्या कह रहा है कि अगर ये 80 है तो हम क्या करेंगे, इसको नेक्स्ट ईयर में लेके जाएंगे। अगर नेक्स्ट ईयर में लेके जाएंगे तो अगली जो होगी वो कितना हो जाएगा, ये तो पहला हो गया, दूसरा लेके जाओ तो दूसरा लेके जाते हैं तो ये क्या हो जाएगा, इसका दूसरा कितना हो जाएगा 6400। ये तो इसका भी स्क्वायर कर लो, अगर इसका स्क्वायर किए तो इसका भी स्क्वायर कर लो, ठीक है। तो इसका स्क्वायर कर लोगे कितना हो जाएगा 7569। ये समझ में आया कि नहीं आया? यहां पर देखो ये पहले साल का था तो दूसरे साल का, तो दूसरे साल में वो हमने स्क्वायर कर दिया, ठीक है। तो यहां पर इसका स्क्वायर, ये इसका स्क्वायर हो गया, तो ये आ गया 6400 का कितना हो जाएगा अमाउंट, यानी इसकी installment किस्त 7569 रुपीज, ठीक है ना। तो यहां पर देखो एक चीज जब भी, और ये कह रहा है कि दोनों इक्वल हैं, यानी दोनों के जो अमाउंट है, दोनों के जो किस्तें हैं वो सेम है। तो हमें अगर दोनों की किस्तें सेम करनी है तो हम क्या करेंगे कि इसको भी 87 का स्क्वायर किया तो इसको भी 87 से मल्टीप्लाई कर दो और इसको भी 87 से मल्टीप्लाई, दोनों तरफ करना पड़ेगा। अभी मैंने पहले भी एक क्वेश्चन बताया था कि जो कुछ भी करोगे वो दोनों तरफ करोगे। तो इसको अगर करोगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा कितना 7569, और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा 6960, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि अगर पहले साल का प्रिंसिपल ये होता, पहले साल का प्रिंसिपल ये होता तो उस पर जो पहला वो किस्त देता, पहला installment वो इतना देता, फिर दूसरे साल में इतना होता तो उसका जो होता वो इतना देता, यानी दोनों मिला के कितना हो गया। अगर हम दोनों का सम कर दें तो दोनों मिला के कितने हो गए, इन दोनों को ऐड करो 6960 प्लस 6400, अगर इन दोनों को ऐड करोगे तो हो जाएगा 13,360, ये हो गया, ठीक है। तो इतना हम यूनिट मान लेते हैं, ये अमाउंट ना मान के अगर हम यूनिट मान ले या फिर चलो अमाउंट ही मान लो, तो अगर ये हो गया तो इसमें कितना इंटरेस्ट आया, इसका इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, इन दोनों को भी सम करो तो इन दोनों को अगर करोगे तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब 3360 यह हमें अमाउंट दिया गया था ना, तो इतना यूनिट हो गया, तो ये कितने का हो गया, ये हो जाएगा 3360 रुपीज।
ठीक है ना, ये समझ में आ गया कि नहीं? तो ये चीज होगी, इतना हो गया 360 रुपीज। तो एक यूनिट का कितना हो जाएगा, तो एक यूनिट का हो जाएगा 1 रुपए, ठीक है। तो इतने का कितना हो जाएगा, इतने का 7569 का, तो इसका हो जाएगा 7569 यूनिट। इसका कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा 5, एक यूनिट बराबर 1 रुपया, तो 7569 यूनिट बराबर, तो ये भी तो सेम ही रहेगा ना, तो ये हो जाएगा 7569 रुपीज। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। देखो इसका ऑप्शन कौन सा सही है, यानी इसका option 7500 B is the correct answer, ठीक है ना। थोड़ा सा ये टिपिकल क्वेश्चन और इस तरह के क्वेश्चन नवोदय एग्जाम में आते हैं कि आप लोग इतने टफ क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत नहीं, बेसिक से जो भी आपके बुक के क्वेश्चन है वो सॉल्व कीजिए, आपका हो जाएगा। आप इस तरह के क्वेश्चंस में तो बिल्कुल ही कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। एक बार फिर से देख लो क्या है कि यहाँ पर हमें इतना दिया गया था और इसमें हमें ये रेट दिया गया, तो हमने रेट को क्या किया, इसको हमने फ्रैक्शन में चेंज कर लिया, तो फ्रैक्शन में चेंज किया तो 7/80 हो गया, यानी अगर प्रिंसिपल 80 होता तो उस पर इंटरेस्ट जो है 7 रुपीज मिलता, तो यानी पहले साल का जो था वो 80 रुपीज प्रिंसिपल हो गया और 87 रुपीज उसका अमाउंट हो गया, पहले साल का किस्त हो गया उसका। उसके बाद हम दूसरे साल में आते हैं, दूसरे साल में दोनों का स्क्वायर करके आते हैं, ठीक है। तो ये हो गया 6400, तो इसका स्क्वायर किया तो ये हो गया 7569, ठीक है ना। एक चीज देखो, एक चीज यहीं से तो तुम समझ सकते थे कि ये दोनों जब सेम हो गए, ये दोनों जब सेम हो गए, दोनों सालों के सेम ही तो है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये हो गया कि इन दोनों का अगर हम सम करें, इन दोनों का सम करते हैं तो ये आ गया कितना 13,360, और यही हमारा अमाउंट भी दिया था, प्रिंसिपल भी दिया था, तो 300 360 अगर हम मान ले कि ये प्रिंसिपल यूनिट है, ठीक है, तो इतना बराबर हो जाएगा इतने रुपए के, क्योंकि ये हमारा प्रिंसिपल हो गया इतने रुपए के, ठीक है। तो एक यूनिट बराबर 1 रुपया, तो हमें ये टोटल हमारा ये था, तो अगर हमें इतने यूनिट पे निकालना हो, ठीक है, तो इतना यूनिट का इतना रुपया हो जाएगा। बताओ बात आई समझ में, कोई दिक्कत है? ये क्वेश्चन थोड़े से कंफ्यूजिंग है अगर देखो, लेकिन फिर भी देखोगे तो आंसर आ रहा होगा। तो अगर नहीं समझ में आता तो इस तरह के क्वेश्चन को स्किप करना ही बेटर रहेगा, क्योंकि क्लास 8 के हिसाब से ये क्वेश्चन नहीं है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। अगला क्वेश्चन है, ये भेजा है प्रिंसिपल जी ने अयोध्या उत्तर प्रदेश से, और इनका क्वेश्चन है कि एक महाजन रुपए 400 2 वर्ष के लिए तथा रुपए 200 3 वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर उधार देता है। यदि ब्याज की दर दोनों दशाओं में एक सी हो तो कुल ब्याज रुपए 70 हो तो ब्याज की वार्षिक दर क्या है? ऑप्शन दिया गया है 3%, 4%, 5% या 6%। देखो क्या कह रहा है कि ये भैया कोई ट्रेडर है ना, कोई महाजन है, और इन्होंने दो बार दिया, यानी दो बार देखो ये प्रिंसिपल है और ये भी प्रिंसिपल है, तो यानी P1 is equal to हो गया ₹400, ठीक है। और इसको कितने टाइम के लिए दिया, T1 लिख लेते हैं, ये 2 इयर्स के लिए फिर दिया गया। अच्छा इसमें हमें R नहीं पता है, ठीक है। यहां पर हमें P2 दिया गया, फिर 200 रुपए देता है, कितने, 3 वर्ष के लिए, इसमें भी हमें आर नहीं दिया गया, ठीक है। लेकिन ये कह रहा है कि दोनों का जो रेट है यानी जो आर है वो क्या है, सेम है। दोनों का क्या कह रहा है, दर दोनों दशाओं में एक सी हो, यानी दोनों का रेट सेम है, तो हमें SI बताना है। तो ठीक है, हमने SI निकाल लेते हैं। अच्छा, इसका SI और इसका SI दोनों का निकाल, पहले तो SI 1 देखो, ठीक है, पहले का तो क्या होता है P into R into T, तो P हो गया 400, R हो तो मैंने सेम है, और T हो गया 2/100, ठीक है। अब ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया तो कितना हो गया 4 2 या 8R। बताओ ये बात आई समझ में। यहां पर भी यही निकाल लो, SI2 निकाल लो यहां से, यहाँ ये 200 इंटू are हमें मतलब इक्वल है दोनों का तो आर ही रखो, टी हमारा 3 दिया अपॉन 100, ये हो गया। अब इन दोनों जीरो से ये दोनों जीरो कैंसिल हो गए तो कितना हो गया, ये हो गया 3 2 जा 6R, समझ में आया। फिर ये कह रहा है कि दोनों का इंटरेस्ट है ना वो 70 है, यानी दोनों का सम, तो SI1 plus SI2 is equal to ₹70, 70 रुपए दिया गया। हमारा आया कितना, ये आया 8R और ये कितना आया 6R is equal 70। बताइए समझ में आया, इन दोनों को जोड़ दो, 8 और 6 कितना हो गया 14R is equal to 70, ठीक है। तो R is equal to कितना हो जाएगा 70 अपॉन 14, तो 14 5 जा 70, तो R is equal to 5% आ गया आंसर, ठीक है। तो कितना हो गया इसका option C option is correct, यानी 5% is the correct answer, ठीक है। तो प्रिंस अगर क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, और कोई भी क्वेश्चन भेजने के बाद वेट जरूर किया कीजिए, मैं सॉल्यूशन जरूर दूंगा, चाहे थोड़ा लेट से ही मिलेगा लेकिन सॉल्यूशन जरूर मिलेगा। कोशिश कीजिए कि आप क्वेश्चन मुझे सैटरडे को भेजें ताकि मैं संडे को आपको सॉल्यूशन बता सकूं, ठीक है। तो चलो, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लो, और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दो। चलो फिर मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।